हाई गाईस इस अमर्टर एन वेलकम टू अमर्ट क्लासेश फॉर इंग्लिस यूटूब फ्यानर आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं रमजान से जुरे कुछ इंग्लिस वर्ड तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि रम अब चलते हैं इस मंथ में जो जो इंग्लिस वर्ड आते हैं या हो सकते हैं उसको मैंने क्लेक्ट करके आप लोगों की सामने लाया है ठीक है तो चलिए पहला वर्ड है आपका महस्जिद महस्जिद एक ऐसी जगह है जहां पर मुश्लिम भाई लोग नवाज पढ़ने के ल लेह तो इसका इस होता है मॉश्च इम ओ ऐस्टी एक नेश वर्ड हो के अड़का Century और सुरियो दे़का English meaning होता है डाओन वदों मतल्च उड़्ज उदय से पहले का जो समय होता है उसे हम डाउन क्यार ुश्रियास्ठ नेक्ट वर्ड है आपका सुरियास्त नेक्ट वर्ड आपका सुर्ज के अस्त होने के बाद का जो जश्ट समय होता है उस समय को हम डस्क करते हैं ठीक है नेक्ट वर्ड है आपका अजान अजान के बारे में आपको जानता ही होगे तो आजान का English meaning क्या होता है, प्रेयर, कॉल, ठीक है, प्रेयर, कॉल, ठीक है, नेक्ट वर्ड है आपका सुहूर या सहरी, सुहूर या सहरी क्या होता है, सुर्योत्राई के समय सूरज उगने से पहले जो मुस्लिम भाय लोग रोजा के दौरान जो नास्ता करते हैं उसे हम सहरी या सुहूर कहते हैं और उसका एंगलिस होता है प्री डाउन मिल उसका एंगलिस क्या होता है प्री डाउन मिल नेक्ट वर्ड है आपका इफ्टार और इसका मतलब होता है कि सूर्ज अस्त होने के पाद जो मुस्लिम है लोग जुनासा करते है रोजा की दोरान उसे इफ्टार कहते है और इसका इंगलिस होता है इसका इंगलिस क्या होता है प्री डस्त मिल नेक्ट वर्ड है आपका रोजा रोजा का इंगलिस होता है फास्टिंग या रोजा करना रोजा रखना का इंगलिस होता है अब्जर फास्टिंग ठीक है next word है आपका नवाजपढना नवाजपढना का English meaning होता है offer नवाज निस alpha का English meaning होता है offer नवाज ठीक है next में होते हैं रुकू रुक्द का मतलब होता है कि सिड़ को झुका कर कि Allah के सामने इस्ष्टवर के सामने जो इबादत करते हैं जो दुआ करते हैं उसे हम रुकू करते हैं और इसका इंगलिस होता है बो डाउन इसका इंगलिस होता है बो डाउन ठीक है? लेक्श वर्ड है आपका सजदा सजदा का मतलब होता है कि अपने सीड को जुका कर इस word के सामने दुआ करने को हम संस्दा खाते हैं और इसका English होता है प्रोस्ट्रेशन इसका English होता है प्रोस्ट्रेशन ठीक है नेक्ष्ट वर्ड है आपका दुआ इसका दुआ जिसको हम लोग आशिरपात बोलते हैं ठीक है तो दुआ का English होता है आपका सप्लीकेशन दुआ का English क्या होता है शप्लीकेशन होता है ठीक है नेक्ष्ट वर्ड है आपका सुराह नेक्ष्ट वर्ड आपका सुराह है कुरान में जो चैप्टर होते है चैप्टर पार्ट जो होते है उसे सुराह कहा जाता है ठीक है और इसका English होता है चैप्टर इसका English क्या होता है चैप्टर नेक्ट वर्ड है आपका आयत आयत का मतलब होता है कि उस चैप्टर में जो जो लाइन लिखे होते हैं उसे हम आयत कहते हैं और इसका इंग्लिस होता है वर्ड्स उसका इंग्लिस क्या होता है वर्ड्स होता है ठीक है नेक्ट वर्ड है आपका जकात और इसका इंगिस होता है charity ठीक है नेक्ष बड़ा है आपका सबाब ठीक है और इसका मतलब होता है उन